Remal के रौद्र की डराने वाली तस्वीरें। बंगाल के कई जिलों में चक्रवाती कहर, कहीं गिरे पेड़, कहीं गिरी दीवार। पश्चिम बंगाल से चक्रवाती तूफान रिमाल गुजर चुका है। करीब छह घंटे तक चली तूफानी हवाओं ने बंगाल के कई जिलों में लोगों को दहशत में ला दिया। दावा किया जा रहा है कि इस तूफान की वजह से कई जिलों में अच्छी खासी तबाही हुई है। वो तस्वीरें भी आपको दिखाएंगे। उससे पहले रिमाल को लेकर मौसम विभाग ने एक और अलर्ट जारी किया है। ये अलर्ट बिहार को लेकर जारी किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक बिहार के आधा दर्जन जिलों में रिमाल का असर देखा जा सकता है। इस दौरान तेज बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग का दावा है कि बिहार में तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवाएं चल सकती हैं। यही वजह है कि कई फ्लाइट्स को भी रद्द कर दिया गया है। उधर कोलकाता में चक्रवाती तूफान का असर साफ तौर पर देखा जा रहा है। वहां लगातार बारिश हो रही है। जगह जगह से बड़े बड़े पेड़ उखड़ने की तस्वीरें आ रही हैं।
कोलकाता में रेमाल तूफान अपने पीछे छोड़ गया है तबाही की तस्वीरें। देखिए, सदर्न एवेन्यू इलाका है जहां की मैं तस्वीरें आपको दिखा रही हूं। यहां पर एक पेड़ और एक बिजली का खंभा दोनों एक साथ गिर गए हैं। हवाओं की तेज गति के चलते कल रात भर बारिश हुई है कोलकाता में, जगह जगह पर पानी भी जमा हुआ है। और साथ ही ये तस्वीर देखिए, और पूरी सड़क जो है इसकी वजह से जाम हो गई है। कई जगहों पर पेड़ टूटकर गिरे हैं जिसकी वजह से ट्रैफिक डिस्टर्ब हुआ है।
कोलकाता में ही तूफान की वजह से एक पुरानी इमारत की बाउंड्री वॉल गिरने से एक शख्स की मौत हो गई। तूफान के कहर का असर जिन जिलों पर सबसे ज्यादा हुआ है, वहां राहत और बचाव कार्य तेज कर दिए गए हैं। इसके अलावा सड़कों पर आवाजाही को दुरुस्त करने के लिए तूफान की वजह से गिरे पेड़ों को भी हटाया जा रहा है।